Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बिहार सरकार ने जो कहा वो करके दिखाया। भर्तियों के संबंध में देखा जाए तो बिहार सरकार ऐसा काम कर रही है कि सभी राज्यों के लिए वो एक एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं। अभी सातवें फेज का आपने देखा, पहला चरण हुआ, एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर भर्ती आई, अस्सी हज़ार प्राइमरी, नब्बे हज़ार माध्यमिक, उच्च माध्यमिक। काफ़ी रिकॉर्ड समय के अंदर भर्ती को पूरा किया गया और अगले चरण का ऐलान हो गया। सातवें फेज का दूसरा चरण आ गया, सत्तर हज़ार पदों पर विज्ञापन जारी हो गया, सिक्स टू एट का, नाइन टेंथ का और अलेवन ट्वेल्थ का। साथ ही साथ ये बताया गया सरकार के द्वारा कि पिछले चरण में जो भी पद खाली रह गए थे सातवें फेज के पहले चरण में, उसे नई वाली भर्ती में दूसरे चरण में जोड़ दिया जाएगा। ठीक है, तो पिछली भर्ती को जो भी पद खाली थे नए वाले विज्ञापन में जोड़ दिया गया है और आज संबंध में नोटिस आ गई है। सातवें चरण का जो दूसरा फेज था, सत्तर हज़ार पदों पर आवेदन की प्रक्रिया चल रही है, इसमें लगभग पचास हज़ार पद और जुड़ गए हैं। ठीक है, एक लाख बीस हज़ार से अधिक पद हो गया है दूसरे चरण की कुल रिक्तियाँ, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। ठीक है, सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा, नोटिस वगैरह सब कुछ आ गया है और बिहार सरकार का पूरा साथ दे रही है बीपीएससी, बिहार लोक सेवा आयोग। तो देख सकते हैं दस नवंबर के डेट में नोटिस आया है। हालांकि मैं वीडियो रात में बारह बजे के बाद एक बजे के आसपास बना रहा हूँ, ग्यारह नवंबर हो गया है, लेकिन आप लोगों के लिए मैं वीडियो रात में रिकॉर्ड कर रहा हूँ एक बजे, आप देख सकते हैं। मुद्दे पर आते हैं, देखते हैं नोटिस। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट नोटिस है और मैं आपको ये बता दूँ कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती भी जारी हुई है। पिछले फेज में जो पद रिक्त रह गए थे, जिन पदों पर उम्मीदवार ही नहीं मिले थे, उन पदों का भी विज्ञापन प्राइमरी में जारी कर दिया गया है। पहले इंपॉर्टेंट नोटिस डाउनलोड करते हैं। तो ये है बीपीएससी का नोटिस। बताया गया है कि जो दूसरा चरण है सातवें फेज का, वो है विज्ञापन संख्या सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तेईस। ठीक है, इसमें शिक्षा विभाग के उनहत्तर हज़ार सात सौ छः पदों पर विज्ञापन था और पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के नौ सौ सोलह पदों पर विज्ञापन था। ठीक है, ये चीज़ें तो आपको पहले से पता है, मैंने आपको कई बार बताया, लेकिन इसमें अब जुड़ा क्या है ये आप देखिए। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के चौदह सौ एक पद जुड़े हैं। ठीक है, और विज्ञापन संख्या छब्बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस, यानी कि जो पहला चरण हुआ है, पहले चरण का जो शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत जो भर्ती थी, इसमें पचास हज़ार दो सौ तिरसठ पद जोड़ दिए गए हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है। और इन सभी पदों को जोड़ा गया है विज्ञापन संख्या सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तेईस, यानी कि जो वर्तमान भर्ती चल रही है जिसका आवेदन लिया जा रहा है। चार नवंबर दो हज़ार तेईस को विज्ञापन जारी हुआ था सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तेईस का, और इसमें ये सभी पद जोड़ दिए गए हैं। पदों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है, शेष शर्तें पहले जैसे ही रहेंगी, एग्ज़ाम डेट वगैरह भी वही रहेगा। जो प्रस्तावित तिथियां हैं उसी पर बीपीएससी ने कहा है कि हम परीक्षा करा लेंगे, एग्ज़ाम डेट हम नहीं चेंज करेंगे, चाहे पद कितना भी ज़्यादा बढ़ जाएं। तो सात से दस दिसंबर के बीच में प्रस्तावित है परीक्षा, आपको बिल्कुल तैयारी इसी के अकॉर्डिंग करनी होगी। ठीक है, आपने देखा यहाँ पर कि कितना महत्वपूर्ण ये नोटिस था।
अब यहाँ पर दो विज्ञापन अलग अलग जारी हुए हैं। ये जो विज्ञापन है ये आपका S C S T welfare department वाला विज्ञापन है, जहाँ पर चौदह सौ एक पद जुड़े हैं, और फिर शिक्षा विभाग का ये वाला विज्ञापन है जहाँ पर पचास हज़ार दो सौ तिरसठ पद जुड़े हैं। ठीक है, पहले हम लोग S C S T welfare department वाला विज्ञापन डाउनलोड करते हैं। तो ये है नोटिस, ये है नया विज्ञापन। ठीक है, विज्ञापन वही है सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तेईस, इसी में ये सारे पद जोड़े जा रहे हैं। ठीक है, बताया गया कि शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत फिर वही चीज़ है, उनहत्तर हज़ार सात सौ छः पदों पर विज्ञापन पहले आया था। ठीक है, उसके बाद पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के नौ सौ सोलह पदों पर विज्ञापन आया था इसी के तहत। ठीक, और अब क्या हुआ है कि इसी में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के चौदह सौ एक पद जोड़ दिए गए हैं। तो इन चौदह सौ एक पदों का ये सारा डिटेल है, ठीक है, कि कहाँ कहाँ पर ये पद हैं। तो इन चौदह सौ एक में दो सौ बासठ पद वन टू फाइव का है, प्राथमिक शिक्षक भर्ती भी है दो सौ बासठ पदों पर। ठीक है, अभी जो मेन विज्ञापन है शिक्षा विभाग वाला, उसमें भी प्राइमरी की भर्ती है, लगभग दस हज़ार उसमें पद हैं। ठीक है, तो उसके बारे में आगे बात करेंगे। पहले S C S T welfare department वाला रिक्तियाँ देखते हैं। तो इसमें दो सौ बासठ पद हैं और ज़्यादा तो सीट नहीं है, लेकिन जो है आपके सामने है। कैटेगरी वाइज आप सीटों की संख्या देख सकते हैं। वेतन यहाँ पर पच्चीस हज़ार है, सेम वही जो प्राइमरी का होता है। इसके बाद सिक्स टू टेन के विद्यालयों के लिए भी भर्ती है, दो सौ सतहत्तर पद, विषयवार आप देख सकते हैं, पदों की संख्या वगैरह सब कुछ दिया गया है। और ग्यारहवीं बारहवीं के आठ सौ पचपन पद। ठीक है, तो इस तरह से टोटल चौदह सौ एक पदों पर ये विज्ञापन है। प्रधानाध्यापक के सात पद भी इसमें शामिल हैं। ठीक है, ये रहा ये डिटेल्स। बाकी इसकी योग्यता पर मैं कल वीडियो बना दूंगा यदि आप कहेंगे। ठीक है, सारा जानकारी इसमें दिया गया है। फिर बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला नोटिफिकेशन, जो कि पचास हज़ार दो सौ तिरसठ पद जुड़े हैं शिक्षा विभाग के रिक्तियों में। ठीक है, तो विज्ञापन संख्या छब्बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस के तहत पचास हज़ार दो सौ तिरसठ पद रिक्त रह गए थे, जिसे विज्ञापन संख्या सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तेईस में समाहित किया जा रहा है। कौन कौन से ये पद हैं तो देखिएगा, सबसे पहले बताया गया है कि प्राथमिक विद्यालय वन टू फाइव में भी भर्ती है। पिछली भर्ती वन टू फाइव की आई थी अस्सी हज़ार के आसपास पदों पर, जिसमें लगभग सत्तर हज़ार पदों पर ही रिजल्ट घोषित हुआ था। दस हज़ार के आसपास सीटें ऐसी थी जिस पर उम्मीदवार ही नहीं मिले थे। तो जिन पदों पर उम्मीदवार मिले ही नहीं, सिर्फ उन्हीं पदों को दोबारा से विज्ञापित कर दिया गया है। देखिए यहाँ पर टोटल जो सीटें हैं ये नौ हज़ार चार सौ इकतीस हैं और इसमें कुछ दिव्यांग अभ्यर्थी वगैरह, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी की सीटें हैं। तो काफ़ी अच्छी खासी सीटें हैं, लेकिन ये वो सीटें हैं जिस पर पिछली बार उम्मीदवार ही नहीं मिले थे। अब यहाँ पर देखेंगे अनारक्षित में एक हज़ार अट्ठासी सीट है। अब आप इसको देखकर कन्फ्यूज हो सकते हैं कि अनारक्षित की कैसे सीट आ गई। बहुत सारे अनारक्षित के बच्चे हैं, जनरल के बच्चे हैं जो कट ऑफ को पार किए थे, फिर उनका नौकरी यहाँ पर क्यों नहीं लगा। ठीक है, तो आपको इसको लेकर कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर नोट करके लिखा हुआ है, अनारक्षित श्रेणी की रिक्तियां केवल दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए उपलब्ध हैं। ये दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए सीटें हैं, इसका आपको ध्यान रखना है। तो सामान्य अभ्यर्थियों के लिए कोई सीट यहाँ पर नहीं है। जो पिछली बार सीटें रिक्त रही थी इस वजह से क्योंकि वहाँ पर उम्मीदवार थे ही नहीं, तो उनका विज्ञापन जारी हुआ। इन पदों पर जो योग्य अभ्यर्थी हैं, जैसे इस पर दिव्यांग अभ्यर्थी आवेदन करेंगे तो आवेदन यदि आता है वो करते हैं, फिर वो परीक्षा देकर इसमें नियुक्त हो जाएंगे, ठीक है। और देखिए ईडब्ल्यूएस की जीरो सीट, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ये सब सीटें जीरो हैं क्योंकि यहाँ पर उम्मीदवार मिल गए थे। इधर भी सारी सीटें जीरो जीरो हैं। अनारक्षित महिला की सीट जीरो है। ये सामान्य विषयों के लिए है जो नॉर्मल डीएलएड वाले स्टूडेंट होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे अनुसूचित जाति महिला का तीन हज़ार एक सौ बयालीस सीट है, तो इस पर अनुसूचित जाति महिला की अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकती है, उन्हीं का ही चयन हो सकता है, ठीक है। तो उनके लिए है, आप यहाँ पर आवेदन कर सकती हैं। अनुसूचित जनजाति महिला का एक सौ तिरासी सीट, टोटल चौवालीस सौ तेरह सीट यहाँ पर है, ठीक। ऐसे ही उर्दू में देखेंगे अनारक्षित के लिए चार सौ छब्बीस है, और ऐसे ही यहाँ पर उर्दू में तो कुछ सीटें हैं, पिछड़ा वर्ग के लिए भी, अनुसूचित जाति जो ओपन सीटें बिल्कुल होती हैं सबके लिए यहाँ पर सीटें हैं, ठीक है। बांग्ला में भी कुछ सीटें हैं और उर्दू में महिला रिजर्व के लिए भी सीटें हैं। तो इस प्रकार से जो सीटें पिछली बार खाली रह गई थी, जहाँ पर उम्मीदवार थे ही नहीं, उसका विज्ञापन फिर से जारी हो गया है। इस बात को आप समझिएगा। और कुछ स्टूडेंट को ये कन्फ्यूजन हो सकता है कि वन टू फाइव में जो सीटें खाली थी उस पर विज्ञापन आ गया, इसका मतलब है कि अब सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं आएगा। तो ऐसा दोस्तों नहीं है, ध्यान से बात को समझिएगा। अस्सी हज़ार सीटों पर प्राइमरी की भर्ती थी पिछली बार, सत्तर हज़ार पर रिजल्ट आया था, लगभग दस हज़ार सीटों पर उम्मीदवार नहीं मिले थे। तो जिन पर उम्मीदवार मिले ही नहीं वो ये सीटें हैं, उस पर विज्ञापन जारी किया गया है, ठीक है। क्योंकि इस पर उम्मीदवार जब थे ही नहीं तो इन सीटों पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट कैसे जारी होगा? जब कोई है ही नहीं तो सप्लीमेंट्री रिजल्ट कैसे जारी आप कर सकते हैं, ठीक है। अनुसूचित जाति की महिला अभ्यर्थी अब थी ही नहीं जो कि अपने कट ऑफ को पार की हों, तो ये सीटें खाली हो गई। और जब कट ऑफ पार करने वाली कोई अनुसूचित जाति की महिला अभ्यर्थी है ही नहीं तो सप्लीमेंट्री रिजल्ट में आप बुलाएंगे किसको, ठीक है। तो इन सीटों पर फिर से विज्ञापन आ गया है। बाकी जो सत्तर हज़ार इकहत्तर हज़ार पदों पर प्राइमरी का रिजल्ट आया है, उसमें से अब जो सीटें खाली रहेंगी, जो लोग डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, सीटेट फेल वाले, एक से अधिक रिजल्ट वाले, ठीक है, या किसी भी कारण से डीवी में कोई नहीं गया, तो वो जो सीटें खाली हो रही हैं उस पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट आएगा। इसको लेकर आप निश्चिंत रहिएगा। बात को आपने समझा होगा, मैं उम्मीद करता हूँ। तो प्राइमरी की बात हो गई, ठीक है। अब नाइन टेंथ के लिए देख लीजिए। नाइन टेंथ में भी यहाँ पर विषयवार पदों की संख्या देख सकती हैं। टोटल बात करें कितनी सीटें हैं नाइन टेंथ में, तो छः हज़ार छः सौ।
बयासी पद। सबसे ज़्यादा जो सीटें आई हैं इस बार वो उच्च माध्यमिक की हैं, क्योंकि यहीं पर सबसे ज़्यादा सीटें पिछली बार खाली हो गई थी। ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे एलेवन ट्वेल्थ में उच्च माध्यमिक में टोटल कितनी सीटें ऐड हुई हैं, तो यहाँ पर तीस विषय हैं। टोटल देखिए जो चौंतीस हज़ार एक सौ पचास सीट, ठीक, चौंतीस हज़ार से अधिक सीट। तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पर हुआ है उच्च माध्यमिक के छात्रों को। उनके लिए यहाँ पर कंपटीशन काफ़ी कम हो गया, क्योंकि बहुत ज़्यादा सीटें उनके लिए ऐड कर दी गई हैं। ठीक है, तो यही कुछ जानकारी आप लोगों को देनी थी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.